Class 12th home science यानी कि कक्षा 12 का grihvigyan का ये मॉडल पेपर है। समय आपको दिया रहेगा 3 घंटे 15 मिनट का और पूर्णांक आपको 70 नंबर का दिया रहेगा। नोट दिए रहेंगे आपको। प्रारंभ के जो 15 मिनट परीक्षार्थियों को केवल प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित किया गया है और सभी प्रश्न करना अनिवार्य है, यानी आपको सभी प्रश्न करने अति आवश्यक हैं। निर्देश दिया है यहाँ पे सभी प्रश्न करना आपको अनिवार्य है। प्रश्न संख्या 1 से जो 4 तक का है वो आपका बहुविकल्पी प्रश्न के रूप में आता है और प्रश्न संख्या जो 5 से 9 है अति लघु उत्तरीय है और जिसका उत्तर 25 शब्दों में लिखना होता है। प्रश्न संख्या 10 से 14 लघु उत्तरीय प्रश्न है जिसका उत्तर आपको 50 शब्दों में लिखना होता है और तथा जो आपका प्रश्न पत्र 15 से 18 है वो दीर्घ यानी सबसे बड़ा यानी लॉन्ग आंसर में आता है जिसका उत्तर आपको 100 शब्दों में देना होता है। यानी कि सभी प्रश्नों के जो अंक निर्धारित किए गए हैं वो उनके सामने सम्मुख अंकित किए गए हैं। तो बहुविकल्पीय प्रश्न स्टार्ट करते हैं, यानी कि सारा क्वेश्चन आपको 20 दिया रहेगा जो कि एक एक नंबर का है, यानी कि एक इंटू बीस बराबर बीस, यानी कि आपको पूरा पूरा ये 20 नंबर के क्वेश्चंस हैं, यानी कि एक क्वेश्चन पे एक नंबर आपको निर्धारित किया गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न। फर्स्ट है, पोलियो किससे बन फैलता है, यानी पोलियो किससे फैलता है। 4 ऑप्शन दिया रहेगा जिसमें से एक ऑप्शन सही रहेगा आपका, तो उस पर सही का निशान लगा देना है। तो जीवाणु द्वारा, विषाणु द्वारा, वायु द्वारा या फिर पशुओं के द्वारा। सेकेंड है, रुधिर की शुद्धि होती है पाचन तंत्र में, हृदय में, फुफ्फुस में और त्वचा में। कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? क है vitamin C, vitamin D, vitamin A और विटामिन ई। मनुष्य के शरीर के फेफड़ों की संख्या होती है 1, 2, 3 या 4। शरीर के रोगों से संघर्ष करने की शक्ति को कहते हैं विसंक्रमण, रोग प्रतिरोधक क्षमता, उभ-, उद्भवन अवधि और उपयुक्त इसमें से कोई भी नहीं। यानी कि जो बहुविकल्पी है एक में आपका 5 क्वेश्चन एक में आ गया। अब सेकेंड स्टार्ट होता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्य कार्यालय कहाँ है? लंदन में है, पेरिस में है, न्यूयॉर्क में है या फिर जेनिया में है? तो जो ऑप्शन सही है सही का निशान लगा देंगे। सेकेंड है, संतुलित आहार होता है सबके लिए एक समान, सापेक्ष, मात्रा से अधिक, मात्रा से कम परंतु स्वादिष्ट। तीसरा है, हीमोग्लोबिन किस क्रिया में भाग लेता है, यानी जो हीमोग्लोबिन होता है वह किस क्रिया में भाग लेता है? रक्त संचरण में, पाचन क्रिया में, ऑक्सीजन परिवहन में या फिर वृद्धि में।
चौदहवां है, सॉरी चौथे नंबर पे है, मनुष्य का मस्तिष्क कहाँ होता है? उदर गुहा में, वक्षीय गुहा में, कपाल गुहा में या मुख गुहा में। पांचवा क्वेश्चन है, नेत्र में प्रतिबिंब किस भाग पर बनता है? दृढ़ पटल पर, तारा पर, रक्त पटल पर या फिर दृष्टि पटल पर। तीसरा प्रश्न आता है आपका, पागल कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है? मलेरिया होता है या फिर रेबीज, फाइलेरिया या फिर प्लेग। सेकेंड क्वेश्चन है, रक्त का कौन सा कण जमने में सहायक होता है? लाल रक्त कण, श्वेत रक्त कण, प्लेटलेट्स और इनमें से कोई भी नहीं। तीसरा है, संतुलित आहार के निर्धारक तत्व हैं आयु, लिंग, स्वास्थ्य या फिर ये सभी हैं। चौथा है, स्वास्थ्य शिक्षा में सम्मिलित है पर्यावरण, शारीरिक स्वास्थ्य, सामाजिक स्वास्थ्य या फिर ये सभी। पांचवें नंबर पे आता है, ध्वनि या शोर की इकाई है कैलोरी, मीटर, डेसिबल या फिर डेसीमीटर। चौथा क्वेश्चन आते हैं, चौथे में भी पांच ऑप्शन दिए रहेंगे, जिसमें से पहला है, पौधे वायुमंडल का शुद्धिकरण करते हैं नाइट्रोजन द्वारा, ऑक्सीजन द्वारा, कार्बन डाइऑक्साइड द्वारा या फिर जल के द्वारा। यानी पौधे वायुमंडल का शुद्धिकरण किससे करते हैं? ऑक्सीजन से करते हैं या ऑक्सीजन नाइट्रोजन से या फिर कार्बन डाइऑक्साइड से या फिर जल से। चौथे का दूसरा क्वेश्चन है, रक्त संचरण में कौन सा रुधिर वर्ग सर्वग्राही होता है? ए, ए बी, बी या फिर ओ। जो भी हो आपका ऑप्शन सही, वो आप निशान लगा दीजिएगा। थर्ड नंबर पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक मानव जनित आपदा नहीं है? यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मानव जनित आपदा नहीं है? रेल दुर्घटना, आग लगना, परमाणु विस्फोट, बादल फटना। चौथा है, एकल परिवार में पाई जाती है, यानी एकल जो परिवार है उसमें पाई जाती है दो पीढ़ियाँ, तीन पीढ़ियाँ, तीन से अधिक पीढ़ियाँ या फिर इनमें से कोई भी नहीं। चौथा का सबसे लास्ट और बहुविकल्पी भी सबसे लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक राष्ट्रीय समस्या बताइए या फिर है जनसंख्या विस्फोट, परिवार नियोजन, घरेलू समस्याएं, इनमें से कोई भी नहीं।
अगर आप स्टूडेंट्स अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए, क्योंकि ये आपके लोगों के लिए बहुत ही लाभप्रद है। ये आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं और इसमें से हंड्रेड परसेंट है कि ये पक्का आपके बोर्ड एग्जाम में ज़रूर आ सकते हैं या फिर आएंगे भी। पांचवा है, परिसंचरण तंत्र का मुख्य कार्य क्या है, यानी परिसंचरण तंत्र का मुख्य कार्य क्या है, यानी कि आपको छोटे-छोटे शब्दों में यानी एक लाइन में उत्तर देने होंगे, जिसके लिए आपको यहाँ पे एक नंबर निर्धारित किया गया, यानी सारे आप क्वेश्चन के एक-एक नंबर दिए हैं। अति मतलब बहुत ही छोटा आपका, यानी एक लाइन दो लाइन में उत्तर देने का है ये क्वेश्चन। ख है, कान के मुख्य भाग कौन-कौन से होते हैं। छठवें नंबर पे आता है, निसंक्रमण एवं निसंक्रामक शब्दों का अर्थ स्पष्ट कीजिए, ये भी एक नंबर का है। ख है, व्यक्तित्व के विकास की विभिन्न अवस्थाएं लिखिए, ये भी एक नंबर का है। आहार के पोषक तत्व कौन-कौन से होते हैं, एक नंबर का है। राष्ट्रीय आपदा से आप क्या समझते हैं, ये भी एक नंबर का है। आठवें क्वेश्चन पे आते हैं, क बालक के व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले दो प्रमुख कारक कौन-कौन से हैं। ख केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के भागों का उल्लेख कीजिए, ये भी आपका एक नंबर का है। नौवां है, शैशवावस्था में सुपोषण के दो मुख्य लाभ बताइए, यानी शैशवावस्था में सुपोषण के दो लाभ बताइए, ये भी एक नंबर का है। बाल मृत्यु को रोकने के दो उपाय लिखिए, यानी ख है बाल मृत्यु को रोकने के लिए दो उपाय लिखिए, ये भी एक नंबर का है। नेक्स्ट आते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न पे, जो कि आपका ये बीस नंबर का है। दसवां है जिसमें आपको दो दो प्रश्न दिए हैं, यानी ये आपके दो नंबर के पॉइंट बनते हैं, यानी दो नंबर के क्वेश्चन है, जो आपका अति मतलब छोटा और लघु मतलब उससे थोड़ा सा बड़ा, यानी अगर आप उसे दो लाइन में लिखेंगे तो इसे आपको चार पांच लाइन में लिखना है, यानी कि बीस वर्ड में आपको केवल ये लिखना है। दसवें का क है, मानव शरीर में रक्त के कार्यों का उल्लेख कीजिए, दो नंबर का है। ख है, धमनी व शिरा में दो मुख्य अंतर बताइए। ये जो आपका क्वेश्चन है ये very very most important question है, ये हमेशा आपके बोर्ड एग्जाम में आता रहता है। ग्यारहवां नंबर है, दहेज प्रथा से समाज को होने वाली हानियों का उल्लेखन कीजिए, ये भी दो नंबर का है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संतुलित व्यक्तित्व की विशेषताएं लिखिए, ख है ग्यारहवां का ख, संतुलित व्यक्तित्व की विशेषताएं लिखिए दो नंबर में। बारहवां का क है, प्रतिवर्ती क्रिया से आप क्या समझते हैं। ख है, कान की सुरक्षा के उपाय लिखिए, यानी कान की सुरक्षा के उपाय कौन-कौन से होते हैं वो भी राइट करना है।
तेरहवां का क है क्वेश्चन, मदिरा का स्नायु तंत्र पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये भी दो नंबर का है। ख है क्वेश्चन, श्वसन क्रिया का मानव जीवन में क्या महत्व है, यानी श्वसन क्रिया का मानव जीवन में महत्व क्या है, ये भी आपको राइट करना है। चौदहवां है क प्रश्न है, श्वेत रुधिर कणिका हमारे शरीर की सैनिक है क्यों? ख है, कुपोषण का शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है, यानी जो कुपोषण जो रोग होता है उसका हमारे शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये भी आपको दो नंबर के क्वेश्चन है। दीर्घ आते हैं मतलब अति लघु, अब दीर्घ आता है, दीर्घ मतलब बहुत ही बड़ा यानी लॉन्ग आंसर में ये आता है। पंद्रहवां है, मस्तिष्क की रचना को चित्र बनाकर समझाइए तथा इसके विभिन्न भागों के कार्यों का वर्णन कीजिए। यानी मस्तिष्क का जो रचना है, यानी मस्तिष्क का चित्र बनाना है और इसे समझाना है और उन्हें विभिन्न भागों के कार्यों का भी वर्णन करना है। या फिर अथवा दिया है, अथवा मतलब क्या होता है कि केवल एक क्वेश्चन को आपको या राइट करना है, या फिर आप पंद्रहवां का क करिए या फिर अथवा का जो दिया है उसे करिए। दृष्टि के मुख्य दोष कौन-कौन से हैं, यानी दृष्टि के जो मुख्य दोष हैं होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, लक्षण तथा उपचार लिखिए। सोलहवां नंबर पे है, मानव फेफड़ों का चित्र बनाते हुए इसकी संरचना तथा कार्य लिखिए। अथवा शिशु को होने वाले सामान्य रोग कौन-कौन से हैं, किसी एक रोग के कारण व लक्षण के उपाय लिखिए। ये सारे के सारे आपको पाँच-पाँच नंबर के क्वेश्चन आते हैं। सत्रहवां है, आपदाओं से आप क्या समझते हैं, आपदाओं के प्रकार का उल्लेख कीजिए। ये भी पाँच नंबर का है या फिर अथवा दिया है। बाल मृत्यु की समस्या का वर्णन करें और इसके प्रमुख कारणों को स्पष्ट करें। टिप्पणी लिखने को आता है, अठारहवां नंबर पे आपको आएगा टिप्पणी लिखने के लिए। पहला आएगा हाथी पाँव के कारण और इसका निवारण और ये किससे फैलता है, किससे बचते बचने का उपाय सारा आप राइट कर दीजिएगा। सेकंड आता है डेंगू, ठीक है, टिप्पणी लिखने को आएगा हाथी पाँव पे और डेंगू पे, या फिर अथवा आपको आएगा विवाह का अर्थ स्पष्ट करते हुए इसके उद्देश्य एवं विशेषताओं पर प्रकाश डालिए, यानी जो विवाह का अर्थ होता है उसे स्पष्ट करिए और इसके विशेषताओं को भी राइट करना रहेगा।